जय हिंद। Pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।
तो स्टेट बड़ी कायम थी, अब क्या है, अब हालत आपकी हुकूमत की ये है कि वो अगस्त का इंतजार कर रही है कि 4 टक्के दोगे तो अगर टुरांगे।
पंजाब में तो चले मेरा
It was not like that, this is very different,
very simple question.
दो इस इस मुल्क को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने वाले काम है, उनमें एक लफ्ज़ वो भी है कि पाकिस्तान तारीख के इंतहाई नाजुक मोड़ पर खड़ा हुआ है।
एक तरफ तो वो डॉक्टर साहब ने जो इशारा किया है कि हम लोगों ने सोचा कि America शायद जो है वो हम लोगों को टेक केयर करेगा, हम या तो किसी की तरफ देखते रहे हैं या कर्ज देने वाले इदारों की तरफ देखते रहे हैं।
कि मैंने तो दिसंबर दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में ये बात कही थी कि पाकिस्तान की माशी हालात ठीक नहीं हैं और पाकिस्तान टेक्निकल डिफॉल्ट में चला गया है।
ये मतलब हम सुनते सुनते बूढ़े हो गए, हमारे बाल सर के वो चिट्टे सफ़ेद हो गए। ये बात सुनते सुनते मुझे याद है जब से होश संभाले मुल्क को नाजुक हालात में देखा है, खतरनाक हालात में देखा है। और एक और लफ्ज़ जो मतलब इंग्लिश क्लास को बड़ा अच्छा लगता है, वो बड़ा इंतहाई खूबसूरत लफ्ज़ है, वो डिफाइनिंग मोमेंट।
या फिर हम इस बात का इंतज़ार करते रहे हैं कि कोई ना कोई मसीहा आएगा। पहले हम लोग America की तरफ देखते थे, अब हम कह रहे हैं china किसी तरीके से सीपेक के थ्रू हम लोगों को इकोनॉमिकली स्टेबल कर ले। क्या ये lack of trust in your own self है?
का हर सियासी लीडर, हर आदमी ये कह रहा है कि पाकिस्तान दिवालिया हो गया था, और कोई कहता है कि हमने बचा लिया, कोई कहता है हमने बचा लिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। किसी ने कुछ नहीं किया। पाकिस्तान आ, आ, मुश्किल हालात में था, आ, है और रहेगा। आ, ये जो आपको थोड़ा बहुत नज़र आ रहा है कि एक आ, थोड़ा सा आपके सांस लेने की जगह बनी है आपके लिए, इसलिए बनी है कि आपको IMF से पैसे मिल जाएंगे, आपका एग्जिस्टिंग लोन रोल ओवर हो जाएगा, आपको कुछ लोग और थोड़ा सा पैसे दे देंगे। मगर पाकिस्तान के बुनियादी माशी हालात as far as a foreign currency is concern वो ठीक नहीं है, और हम अगले आने वाले दिनों में 24, 25 और 26 में जो भी आने वाले दिन हैं, हमारी मुश्किलात इस इस मामले में ख़त्म होने वाली नहीं है अनलेस कि हम अपने आप को बुनियादी तौर पर तब्दील करें। ये बात कर रहे हैं या ज़ाती या उनकी पॉलिटिकल पार्टी का मसला है। एक पाकिस्तान की रियासत है जो एस्टेब्लिशमेंट कह लें, वो अपने तौर पे एक एक्शन ले रही है, और एक पाकिस्तान की मईशत है जो ख़राबी की तरफ जा रही है, जिसका कोई वारिस नहीं है। अब ये ट्रायंगल कैसे चलेगा ये देखने वाली बात है। मगर ये आ, उसको एक किसी ने आज ही मैं देख रहा था, वसदुल्ला खान साहब ने एक किताब लिखने, एक वो कोई कैप्शन डाला था कि ये कंपनी चलने वाली नहीं है।
अच्छा शब्बर साहब, आपने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया। मैं एक आम आदमी का केस आपसे चाह रहा हूँ कमेंट करें। बिजली जो है, बिजली का बिल एक पाकिस्तानी के लिए क़यामत अजाब से कम नहीं है, इससे ज़्यादा मैं क्या कह सकता हूँ। छब्बीस सौ अरब रुपया अब आपकी वो गर्दिशी कर्जे हैं, इस पर रियासत पे भी दबाव है, आम शहरी पे भी दबाव है। इसका कोई हल, कोई सोल्यूशन है? Is there any hope कि लोग इस बिजली के बिलों के साथ ही मर जाएं, इस, दु, इस दुनिया से तंग आ गए हैं?
देखिए, मैंने कहा ना कि बिजली के बिल के की कमी का तो कोई चांस नहीं आ सकता ना, क्योंकि जो हमने टर्म्स एग्री की है IMF के साथ, उसमें हमारी टर्म्स में ये लिखा हुआ है कि आप
उर्दू में कहते हैं नाज़ुक हालात से गुजर रहा है मुल्क, और इंग्लिश में कहते हैं डिफाइन, बड़ा खूबसूरत फैंसी वर्ड है।
मैंने वैसे कहा कि डिसाइसिव मोड पे आ गया, फैसला कट्टी कट्टा निकल जाएगा।
चलो तीसरा ये ऐड कर लें,
हाँ, ये हमारा कि डिसाइसिव मोमेंट आ गया है कि फैसले की घड़ी आप
ये हमारा आपने अच्छा, इसका मकसद क्या है? लोगों को जरा एहसास दिलवाना कि you are important. आप इस वक्त तारीख के बड़े अहम मोड़ पर खड़े हुए हैं, आपने मुल्क की किस्मत बदलनी है, आपने सारा बैठ के सारे किस्मत जो है ना, हर वहाँ पे इंडिविजुअल जो जलसे में खड़ा हो या हमारी गुफ्तगू सुन रहा हो ना, तो मैं कहूँ बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट है या आमिर साहब वाला डिसाइसिव मोमेंट है। अपने आप को बंदा ना थोड़ा इंपॉर्टेंट समझता है कि मुल्क की तकदीर मेरे हाथ में आ गई, बस मैंने ठीक कर देना है, यही लम्हा है, बस मुल्क बदल गया, अभी मैं जाऊँगा सारी चीज़ें ठीक कर दूँगा। अब चीज़ें ठीक होने वाली हैं। आप ज़रा सुने, इन्होंने कहा इमरान खान साहब सीखने के अमल में है। आज उन्होंने मीडिया पर क्या तबरा पड़ा है, सुना है आपने? ये कह रहे हैं कि वापस आएंगे इख्तिदार में, मीडिया के साथ बेहतर रहेंगे। सुने आज आपने उनकी गुफ्तगू?
मैंने कहा मैं दुआ उठा के कर सकता हूँ, मुझे
सर मैं बता रहा हूँ ये सारी फेकिंग होती है। अच्छा पॉलिटिशियन होते जो फेकिंग करे, जो जो जितना बड़ा अदाकार होगा, एक्टर होगा, वो सबसे ज़्यादा कामयाब होगा। आज भी उन्होंने बैठ के वही मीडिया पे तबरे पड़े हैं, उन्होंने अपनी टीम को उन्होंने मैसेजेस दिए हैं लोगों को, ये लिफाफे हैं, ये पैसे खाते हैं, ये चोर।
आप अपने एनर्जी पे सब्सिडी हटाएंगे। अब जब एनर्जी पे सब्सिडी आप हटाएंगे तो उसमें से उसका मसला ये है कि उसका मतलब ये होगा कि बिजली की रेट बढ़ाएंगे आप। तो अब ये तो एक, मैंने जिस तरह कहा ना कि एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ी रीस्ट्रक्चरिंग चाहिए पाकिस्तान को, जो कि जिस जो पाकिस्तान के आम आदमी को इन सारे मसाइल से निकाल सके। ये जो आज के हालात हैं, जो आज की बातें चल रही हैं, ये जो गुफ्तगू चल रही है, जो मीडिया में मैं देख रहा हूँ कि जी ये हो गया, दहशत गर्दी का मुकदमा हो गया, नहीं हुआ, चला गया, ये सीधे इरेलीवेंट है पाकिस्तान के आम आदमी के लिए और आने वाले दिनों के लिए। बट अनफॉर्चुनेटली यही पाकिस्तान की हकीकत है और मैं नहीं समझता कि आइंदा आने वाले दिनों में किसी गवर्नमेंट की इतनी पावर होगी कि वो बिजली पे सब्सिडी रख सके।
मगर सर ऐसा नहीं हो सकता कि हम सोलर पे शिफ्ट करें। मैं आज बांग्लादेश में पढ़ रहा था कि उन्होंने 20 बरसों में 60 लाख घरानों को सोलर किया है और 2040-41 तक उनका प्लान है 40 परसेंट पूरे मुल्क में वो सोलर कर रहे हैं। मैं उनका रेट भी देख रहा था कि चार टके उनको पड़ता है सोलर पे, टके उनकी वहाँ की करेंसी है, और ग्यारह बारह टके पे पड़ते हैं जिस तरह अगर वो ग्रिड पे आए। तो हम क्या नहीं कर सकते? इंडिया सब्सिडी देता है, हमारे लिए सोलर की कोई ऑप्शन नहीं है क्या? हमारे दिमाग नहीं है, आंखें नहीं है? Where we are wrong?
देखिए, बात समझने की कोशिश करें, बांग्लादेश के रिजर्व 40 बिलियन से ऊपर के हैं, आपके रिजर्व 8 बिलियन के भी नहीं है, ठीक है। आपकी इंपोर्ट उनसे कम ज़्यादा है। बांग्लादेश के अंदर, बांग्लादेश IMF के अंदर में नहीं है, बांग्लादेश एक प्रैक्टिकली आज़ाद मुल्क है। तो बांग्लादेश से आप कंपैरिजन क्यों कर रहे हैं? बांग्लादेश की करेंसी की वैल्यू इस वक्त अस्सी रुपए है, आपकी करेंसी की वैल्यू दो सौ रुपए है।
हम आज़ाद
या फिर सुस्ती और काहिली है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमारे पास ज़खायर ना हो। अगर हम यूएई, सऊदीया की तरफ देखते हैं तो उनके पास तेल के ज़खायर थे। ज़खायर तो अल्लाह ताला ने हमें भी बहुत सारे दिए हैं, लेकिन हमने तो एक्सप्लोर करने की भी कोशिश नहीं की। उल्टा जो ममालिक बाहर से आते हैं वो बहुत सारी झोलियाँ भर भर के चले जाते हैं यहाँ से।
देखिए, हमारा मसला क्या है, मईशत का स्ट्रक्चर ऐसा है कि हम सस्टेन नहीं कर पाते हैं ग्रोथ को। हमारा एक फंडामेंटल इशू है। कोई तकरीबन 20 लाख लोग लेबर मार्केट में हर साल आते हैं नौजवान, उनको डिग्निफाइड हमने फ्यूचर देना है। एक्सपोर्ट का स्ट्रक्चर रिवैम्प करना है ताकि हमारा करंट अकाउंट का जो क्रॉनिक इम्बैलेंस है वो दूर हो सके। बहुत सी चीजें हैं, लेकिन ये तीन फंडामेंटल मैं हाईलाइट करना चाह रहा हूं जो किसी भी हुकूमत को तरजीहात में रखने की जरूरत
पसंद करते हैं खान साहब को। मैं एक बात अपने खान साहब को बताएं, मैं हम थोड़े से लेमैन टाइप हैं, इकानमी को और मुल्क को उतना नीचे जाने दें जितना कल को अगर इनको मौका मिले ना वापस आने का तो ये उसको पुल आउट कर सके। मैंने कहा ये जहन में रखे, उन्होंने इसका क्या मतलब है? मैं क्या अगर इकानमी को आप इतना यहाँ गिरने देंगे कि अब मुमकिन है खान साहब तीन महीने बाद वज़ीर आज़म बन जाए, चार महीने बाद, छः महीने बाद, तो पता ये चले कि खान साहब आप उस इकानमी को उस लेवल पर वो चली गई है या इन्होंने कहा था कि जाने दें कि अब उसको ये खुद रिकवर नहीं कर पाएंगे और तीन महीने बाद लोग इनके खिलाफ इकट्ठे हो जाएंगे, अब आप ठीक करके दिखाएं, आप तो कहते थे मैं तो यहाँ पे आके करिश्मे करूँगा। आज उन्होंने तकरीर की कतर को, सऊदीज़ को, चाइनीज़ को क्या मैसेज भेजा है उन्होंने कि पाकिस्तान की मदद ना करें। अगरचे वो ये कह रहे थे चोर हैं डाकू लूट के ले जाएंगे पैसे, ये कह रहे थे। चोर डाकुओं को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना, ना जरदारी साहब को पड़ना है, ना इनको पड़ना है, ना शहबाज शरीफ साहब को, तो ना नवाज शरीफ साहब को। ये तो पहले उनके बकौल बाहर बैठे हैं, पहले भी बड़ा पैसा है। अगर इस मुल्क का पहले ही डॉलर आपका 230 तक 45 तक पहुंचा है, आपको ऑलरेडी IMF की अभी आपको डील मिलने वाली है कुछ, अगर वो नहीं मिलती, सऊदी पैसे नहीं देते, कतरी अभी तीन बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कह रहे हैं, ये पैसा नहीं मिलता। जो मैसेज आज आपने भेजा है उनको उनको कतरीज़ को कि जनाब, या उनको सऊदीज़ को, या जो भी पाकिस्तान की मदद करें, चोर डाकू इनको ना मदद करें, who is going to suffer? Imran Khan साहब को कोई फ़र्क नहीं पड़ना, जरदारी साहब को, इनको इनको किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ना, the people will suffer. आपका डॉलर फिर आपका आप पे दबाव आ जाएगा, आपको कोई बारोइंग नहीं कर सकेंगे, लेंडिंग नहीं होगी, आपकी इकानमी तो फिर दोबारा जाके ज़मीन पर जा लगेगी। सो खान साहब ज़रूर तनकीद करें।
है। हमारे पास मॉडल्स मौजूद हैं, मैंने अब एशिया में खुद देखा है कि 15 से 20 बरस में ममालिक ने अपने आप को टर्न अराउंड किया है, तो ये खुश आइंद बात है। इवन अभी आप देखें रिसेंट एग्जांपल, छोटा सा मुल्क है कैम्बोडिया, वो बड़ी तेजी से अपने आप को टर्न अराउंड कर रहा है। उज्बेकिस्तान जो था एक क्लोज्ड इकोनॉमी थी, ओपन अप हो गई है।
यहाँ जो सोचने की बात यह है कि हमने, जैसे डॉक्टर सलमान शाह ने इशारा किया, हमने अपने इदारों को इस स्ट्रक्चरल चेंज के लिए तैयार नहीं किया।
हम्म।
और मैं एक दो मिसालें देता हूं। जैसे प्लानिंग कमीशन है, अगर आप आज हिंदुस्तान के प्लानिंग कमीशन को विकिपीडिया पे डालें तो वहां आएगा formed in 1950, closed in 2014।
हम्म।
सो दुनिया ने ये किया, जो चीजें रेलेवेंट नहीं रही, सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग खत्म हो चुकी है दुनिया में।
हम्म।
हमें एक बड़ा मॉडर्न इदारे चाहिए। इसी तरह हमारे बहुत से इदारे बना, हम नए नए इदारे बनाते हैं, एग्जिस्टिंग में सलाहियत पैदा नहीं की, और कभी चीन की तरफ देखते हैं, कभी America की तरफ देखते हैं, कभी वर्ल्ड बैंक को देखते हैं, कभी IMF को देखते हैं। सो की इनकम्पिटेंस का फैक्टर आ चुका है। लेकिन हमारा जो कंपैरेटिव एडवांटेज है अगर आगे जाना है तो वो हमारे तीन चार ही हैं। एक तो हमारा वैल्यू एडेड टेक्सटाइल है, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है। अगर हमने
दोस्तों, पाकिस्तान में एक बार फिर डॉलर ऊपर जाने लगा है, जिससे पाकिस्तानियों की नींद उड़ने लगी है, क्योंकि पाकिस्तान थोड़े दिन हुए होंगे तब पाकिस्तान में डॉलर धीरे धीरे नीचे आ रहा था, लेकिन डॉलर ने दोबारा से पलटवार शुरू कर दिया है, जिससे पाकिस्तानियों को अब फिर वही डर सताने लगा है जो कि एक डेढ़ महीने पहले सता रहा था। क्योंकि पाकिस्तान को भीख पर पलने की आदत है, इसलिए अपने हाथ पैरों से पाकिस्तान ने कभी कुछ नहीं किया। Pakistani Media कह रहा है कि बांग्लादेश भी हमसे बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है, क्योंकि बांग्लादेश ने अपने मुल्क के लिए सोचा, अपने लोगों के लिए सोचा, तभी तो बांग्लादेश बहुत ज़्यादा आगे निकल गया। पाकिस्तान के हुक्मरान बाहर से आई भीख अपने बच्चों के लिए, अपने लिए हड़प कर जाते हैं, जिससे पाकिस्तानी अवाम बेचारी तड़पती रह जाती है। IMF के आगे पाकिस्तान इस कदर से लेटा हुआ है कि IMF की हर एक बात पाकिस्तान को मानना मजबूरी है, क्योंकि पाकिस्तान को पैसे चाहिए इकॉनमी आगे बढ़ाने के लिए। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद।